Jaipur के करनी विहार थाना इलाके में प्रॉपर्टी कारोबारी नरेश कृष्णिया की संदिग्ध मौत पुलिस के लिए पहेली बन गई है। पुलिस ने मृतक नरेश के बयानों के आधार पर इलाके में लगे सीसीटीवी खंगाले, लेकिन बताई गई लग्जरी कार का अभी तक कोई सुराग नहीं लग पाया है। अब पुलिस मामले में हत्या या आत्महत्या दोनों ही पहलुओं के आधार पर जांच कर रही है। आपको बता दें कि मृतक नरेश के परिजनों ने कई कारोबारियों पर भी गंभीर आरोप लगाए थे। वहीं सूत्रों की माने तो जांच में सामने आया कि नरेश 4 जून को Jaipur से दिल्ली गया था और 5 जून को सोनीपत में खाद बीज की एक दुकान से मिले फुटेज में नरेश कुछ खरीदते हुए नजर आया है। अब पुलिस के मुताबिक 7 जून को दिल्ली से लौटते समय अजमेर दिल्ली एक्सप्रेस हाईवे पर यह हादसा हुआ था। हालांकि पुलिस फिलहाल मामले की गहनता से जांच में जुट गई है।
पुलिस अभी कोई निष्कर्ष पे या किसी नतीजे पे अभी तक नहीं पहुंची है, लेकिन हमारी तफ्तीश बराबर चल रही है। हमने हर चीज़ पे फोकस किया है और 4 तारीख को जैसे मृतक नरेश है वो दिल्ली गए हैं, 7 तारीख को वापस लौटे हैं। 4 तारीख से 7 तारीख तक वो कहाँ कहाँ गए, किस किस से मिले, किस पर्पज़ से मिले, तो सारी चीज़ों पे उनकी कॉल डिटेल के आधार पे, उनकी लोकेशन के आधार पे, उनके मिलने वाले जुलने वाले किन किन से संपर्क में वो रहते थे, क्या, ये सारी चीज़ों पे हमारी।